स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। इंडियन आर्मी की तरफ से agniveer की वैकेंसी आ चुकी है, जिसमें agniveer नॉर्मल एंड agniveer आपका टेक्निकल, इसके साथ साथ जो agniveer आपका जनरल ड्यूटी है, उन कई तरह की यहाँ पे वैकेंसीज निकाली गई 2024-25 सेशन के लिए। आप इसमें देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट आपको नोटिफिकेशंस दिख जाएंगे। और इस नोटिफिकेशन में आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात जो ध्यान रखनी होगी agniveer Technical में, स्पेशली जहां हम ITI वालों की यहाँ बात करेंगे, ITI कैंडिडेट्स को इसमें बहुत अच्छा बोनस यानी बोनस मार्क्स मिलने वाले हैं। अलग अलग ट्रेड के कैंडिडेट्स इसमें फॉर्म भर सकते हैं agniveer Technical में। तो क्या होगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या होगा सिलेक्शन प्रोसेस एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात कौन कौन से ट्रेड को मौका मिलेगा, एज लिमिट क्या है, ये सारी चीज़ें इसमें देखेंगे। और कौन से कैंडिडेट्स कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं वो चीज़ भी आप इसमें समझ पाएंगे, क्योंकि आपको यहाँ दिखेगा अलग अलग कैडर में नोटिफिकेशन है, अलग अलग जेसीओ होते हैं और उस नोटिफिकेशन में ही लिखा होता है कि इसमें कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट के कौन कौन से क्षेत्र के कैंडिडेट्स यहाँ पे एलिजिबल हैं। तो इसमें हमने एक नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया, बाकी आप लोग अपने अकॉर्डिंग डाउनलोड करेंगे अपने आसपास के कैडर का, जैसे कोलकाता है, दानापुर है, पुणे है, बेंगलोर है, इसी तरह बरेली, लखनऊ, बहुत सारे यहाँ पे जेसीओ आपको अम्बाला दिख जाएगा। तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे देख लीजिएगा आपके स्टेट का इसमें कौन सा है। इस पेज का हम लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, इसमें आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली आके सर्च भी कर सकते हैं। गूगल क्रोम में ओपन करिएगा, फाइंड इन पेज पे आएंगे। जैसे आपको मान लीजिए लखनऊ सर्च करना है तो यहाँ से लखनऊ का आप नोटिफिकेशन जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं, कौन कौन सा आया है उसको आप चेकआउट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे सैंपल के तौर पे एक डाउनलोड किया है बरेली का। ये है आपका army recruitment office ARO Bareilly Uttar Pradesh का। इसमें देखिए तेरह फरवरी से फॉर्म भरे जाने स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आप लोग फॉर्म भरने में इंटरेस्टेड हैं तो कमेंट सेक्शन में एक बार यस करके लिख दीजिएगा, आपको फॉर्म भरने का वीडियो भी हम प्रोवाइड कर देंगे कैसे आप मोबाइल फ़ोन से फॉर्म भर सकते हैं। अनमैरिड मेल कैंडिडेट्स का वैकेंसी है, मेल फीमेल सबकी अलग अलग यहाँ वैकेंसी जो है निकाली गई है। इसमें कौन कौन भर पाएगा तो डोमिसाइल ऑफ बहराइच, बलरामपुर, बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद, हरदोई, लखीमपुर, पीलीभीत, संभल एंड इसके अलावा शाहजहांपुर, श्रावस्ती एंड सीतापुर उत्तर प्रदेश के। ठीक इसी तरह से आपके नोटिफिकेशन में भी लिखा रहेगा। तो आपका डिस्ट्रिक्ट जब उसमें आएगा डोमिसाइल में तभी आप उसमें फॉर्म भरिएगा, क्योंकि आपको रैली में बाद में जाना भी पड़ेगा। तो ये चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गई। अब बात करते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की। ध्यान दीजिए, सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले फेज़ वन का आपका यहाँ पे online computer based written examination होगा। फेज़ टू में आपका रिक्रूटमेंट रैली होगी, जिसमें आपका physical efficiency test, physical measurement and जो भी आपका बाकी फिजिकल है वो कंडक्ट कराया जाएगा। फॉर्म भरना 22 मार्च 2024 यहाँ पे फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। फॉर्म भरने की फ़ीस यहाँ पे ढाई सौ रुपये रखी गई है। ठीक है, तो ढाई सौ रुपये यहाँ पे आपकी फॉर्म भरने की फ़ीस लगने वाली है सभी कैंडिडेट्स की।
इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे एग्जाम फॉर्म भरते टाइम आप तीन एग्जामिनेशन सेंटर भी चूज़ कर सकते हैं, उसमें से आपको जनरली पहला ही जो है अलॉट किया जाता है, ठीक है। तो ये प्रोसेस हो गया आपका ऊपर एग्जामिनेशन फीस एंड बाकी चीज़ों का। अब अगर यहाँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो जो agniveer जनरल ड्यूटी होता है उसमें दसवीं पास कैंडिडेट्स फॉर्म भर पाते हैं, पैंतालीस परसेंट मार्क्स मिनिमम आपका होना चाहिए and thirty three percent each subject में, ठीक है। एज लिमिट साढ़े सत्रह से इक्कीस साल सभी की यहाँ पे रखी जाएगी। एज लिमिट में कोई छूट आपको नहीं मिलेगी, आप चाहे जिस कैटेगरी से हों। agniveer Technical जहाँ पे हम ज़्यादा फोकस करने वाले हैं क्योंकि इसमें ITI और डिप्लोमा कैंडिडेट्स को अच्छा बोनस और अच्छा बेनिफिट मिलता है। यहाँ पे आपने टेन प्लस टू यानी बारहवीं पास की हो साइंस एंड फिजिक्स सब्जेक्ट के साथ, ठीक, केमिस्ट्री मैथ एंड इंग्लिश ये सब होना चाहिए आपका मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स के साथ। या आपने टेन प्लस टू जो है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ इंग्लिश में पास की हो, ठीक, साथ में आपने यहाँ पे ITI किया हो, ठीक है, मिनिमम वन ईयर का ITI भी आपने किया हो मिनिमम वन ईयर का, या आपने दसवीं पास की हो, ठीक है, जब ITI आपने किया होगा बारहवीं के साथ तो यहाँ परसेंटेज का क्राइटेरिया हटा दिया गया है। या आपने दसवीं पास की हो पचास परसेंट नंबर्स के साथ और दो साल का आपने ITI किया हो या डिप्लोमा किया हो तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। कौन कौन से ट्रेड में, तो ITI के ट्रेड देखिए कौन कौन से, MMB, mechanic diesel, electronic mechanic, TPS जिसे हम टेक्नीशियन पावर इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं, system, electrician, fitter, instrument mechanic, draughtsman all type यानी ड्राफ्टमैन मैकेनिकल, ड्राफ्टमैन सिविल दोनों चलेगा, surveyor, geo informatics assistant, ICTSM, information technology, mechanic cum operator electric communication system, vessel navigator, mechanical engineering diploma, electrical engineering diploma, electronics diploma, automobile engineering, CS and instrumentation technology में डिप्लोमा। ये कैंडिडेट्स भी यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल एज रहेगी। स्टोर कीपर की जो वैकेंसी उसमें बारहवीं पास की हो आपने साठ परसेंट मार्क्स के साथ आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस में, तो आप फॉर्म भर सकते हैं। agniveer ट्रेड्समैन दसवीं पास की एक वैकेंसी होती है, सिर्फ सिर्फ आप दसवां पास हो, ठीक है, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। agniveer ट्रेड्समैन एट्थ पास है, इसमें आपने आठवीं पास की हो तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी कंडीशंस यहाँ पे जो है रखी गई हैं। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने दसवीं या बारहवीं का एग्जाम दिया हो, रिजल्ट्स उनका अवेटिंग हो, वो भी कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, बशर्ते जब आपका फेज़ टू वाला प्रोसेस होगा उस टाइम पर आप, आपको ओरिजिनल मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट उस टाइम तक अगर आपके पास आ जाता है तो आप वहाँ पे लेके जा सकते हैं उसे, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर 2003 से एक अप्रैल 2007 के बीच में है आप, तो यहाँ पे एलिजिबल हो जाएंगे आप। इसमें आप देख लीजिए हाइट, agniveer जनरल ड्यूटी में एक सौ उनहत्तर, टेक्निकल में भी एक सौ उनहत्तर, agniveer ऑफिसर्स एक सौ बासठ, ट्रेड्समैन 10th पास एक सौ उनहत्तर, सभी में एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, ठीक है। एंड चेस्ट आपका 77 प्लस आपका 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन होना चाहिए। रिलैक्सेशन कुछ कैंडिडेट्स को यहाँ पे मिल जाएगा, जो स्पोर्ट्स पर्सन वगैरह होंगे उन्हें दो से तीन सेंटीमीटर का यहाँ पे इस जो है रिलैक्सेशन दिया गया है।
नीचे आप जब आएंगे तो आपको बोनस जो मिलेगा उसकी बात कर लें तो ITI कैंडिडेट्स को स्पेशली, यहाँ एनसीसी वगैरह को भी ये पूरा नोटिफिकेशन आप देख लीजिएगा। यहाँ पे बात करते हैं ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ITI जो है 10th प्लस टू इयर्स का ITI किया, उन्हें 20 नंबर का बोनस मिलेगा, ठीक है। 10th प्लस टू या थ्री ईयर का डिप्लोमा 30 नंबर का बोनस है। 12th प्लस वन ईयर का ITI तो 30 नंबर का बोनस है। 12th प्लस टू ईयर्स का ITI 40 नंबर का बोनस और 12th प्लस डिप्लोमा 50 नंबर का आपको सीधे सीधे यहाँ पे बोनस मिल जाएगा। तो ये एक बहुत बेहतरीन आपके लिए हो जाता है, सिलेक्शन आपका कहीं ना कहीं यहाँ पे फिर आसान हो जाता है जब आप एग्ज़ाम देते हैं उस टाइम पे। ये मार्क्स जो हैं फिक्स हैं, बाकी आपका जो सीबीटी होगा जिसे हम कंप्यूटर कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन कहेंगे वो तो आपका होगा ही। Maximum bonus mark that can be given is 25 marks if a candidate qualifies for more than one type of bonus mark. यहाँ ध्यान दीजिए, agniveer Technical के अलावा लेकिन ये बात हो रही है, जो agniveer Technical है उसमें आपको ये मिलेगा। agniveer Technical में आपको मैक्सिमम 50 नंबर तक का बोनस यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। बट agniveer Technical के अलावा जो पोस्ट है उस पर सिर्फ 25 नंबर का बोनस यहाँ पे आपको दिया जाएगा। अब इसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, ठीक है। जैसे जब आप agniveer वाली 4 इयर्स की अपनी ट्रेनिंग यानी 4 इयर्स की जॉब कंप्लीट कर लेंगे तो यहाँ पे देखिए आपके पास आर्मी, इंडियन आर्मी में परमानेंट होने का भी मौका मिलता है। 25% जो वैकेंसीज आएंगी स्पेसिफिक बैच agniveer के होंगे वो रेगुलर कैडर में एब्जॉर्ब कर लिए जाएंगे, ठीक है। मान लीजिए 100 agniveer ज्वाइन करते हैं तो उसमें से 25 या रिक्वायरमेंट ज़्यादा की रही तो ज़्यादा भी जो हैं आर्मी, इंडियन आर्मी में एग्जामिनेशन कंडक्ट होंगे उसमें आप एब्जॉर्ब कर लिए जाएंगे, ऐसा नहीं सभी यहाँ पे बाहर किए जाएंगे। और जो 4 साल बाद बाहर होंगे उन्हें अन्य डिपार्टमेंट में भी जो है छूट देने का प्रोविज़न दिया जा रहा है, जिससे कि आपको अदर डिपार्टमेंट्स में जॉब में जो है छूट मिलेगी। लीव की बात करें यहाँ पे तो आपको एनुअल 30 दिन की लीव मिलेगी। सिक लीव आपको मेडिकल एडवाइस के अकॉर्डिंग दी जाएगी। मेडिकल फैसिलिटीज़ यहाँ पे आपको मिलेंगी, ठीक है। इंडियन आर्मी की जो मेडिकल फैसिलिटीज़ उतनी मिलेंगी आपको। पे अलाउंसेस एंड जो अदर बेनिफिट्स हैं, ठीक है, वो यहाँ पे आपका जो है ईयरली इंक्रीमेंट जो रहेगा वो सारी चीज़ें आपको दी जाएंगी। एंड हार्डशिप अलाउंस वगैरह भी आपको इसमें दिया जाएगा। ड्रेस एंड ट्रैवल अलाउंस भी आपको दिया जाएगा, ठीक है। सैलरी की बात करें तो यहाँ पे सैलरी आपकी जो रहने वाली फर्स्ट ईयर में आपको 30,000 सैलरी होगी, 21,000 इन हैंड आएगा, 9,000 रुपये आपका agniveer फंड में जाएगा, साथ में 9,000 गवर्नमेंट उसमें मिलाएगी, यानी 18,000 आपका जमा होता रहेगा। सेकेंड ईयर में आपको 33,000 मिलेगा, आपके इन हैंड 23,100 आएगा, बाकी अदर अलाउंसेस जो ऊपर बात की गई वो आपको मिलेंगे, ठीक है। थर्ड ईयर में 25,500 आएगा, बाकी आपका इतना जमा होता रहेगा। एंड जब आप यहाँ पे रिटायर होंगे उस टाइम पे आपका 5 लाख आपका, 5 लाख गवर्नमेंट का, 10 लाख रुपए आपको यहाँ पे मिल जाएगा after 4 years. And जो कैंडिडेट्स परमानेंट होंगे उसके बाद आप उसमें परमानेंट हो जाएंगे, जो नहीं हो रहे हैं वो अपना ये 10 लाख रुपए लेके आगे अपना फर्दर जो तैयारी कर रहे हैं वो कर पाएंगे। यहाँ पे अदर जॉब में आपको बेनिफिट मिलेगा, उसमें भी आप अप्लाई करके सिलेक्शन अपना ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई। बाकी यहाँ पे कुछ और बेनिफिट्स हैं, उन्हें भी आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करें यहाँ पे तो फेज़ वन का आपका एग्जाम होगा, जिसका ऑनलाइन एग्जामिनेशन आपका कंडक्ट कराया जाएगा एंड उसका जो पैटर्न होने वाला है वो भी यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है, जिसे आप देख सकते हैं कि टोटल यहाँ पे 50 क्वेश्चंस होंगे, 100 घंटे का, सॉरी यहाँ पे 50 क्वेश्चंस रहेंगे एक घंटे में, या 100 क्वेश्चंस यहाँ पे रहेंगे 2 घंटे में। ये कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे पेपर जो है कराया जाएगा कंडक्ट, ठीक है। उसमें क्वेश्चंस क्या-क्या रहेंगे तो उसकी भी यहाँ पे बात कर लेते हैं। एंड नेक्स्ट आप यहाँ जब नीचे देखेंगे तो एग्जामिनेशन पैटर्न पे एक हम सेपरेट वीडियो अगर आप लोग चाहिए तो एक बार बता दीजिएगा, ले आएंगे। नेगेटिव मार्किंग यहाँ रहेगी, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग 25% यानी 1/4 की नेगेटिव मार्किंग रखी गई है, ठीक है। तो जैसे एक क्वेश्चन अगर एक नंबर का है तो आपका 0.25 गलत करने पे कटेगा भी नंबर, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। इसके बाद स्टोर वाले में टाइपिंग टेस्ट भी है। नेक्स्ट आपका फेज़ टू आता है, जब आप फेज़ वन पास कर जाएंगे तो फेज़ टू का आपका अलग से एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा एंड यहाँ पे आपकी जो रैली है फिर वो कंडक्ट कराई जाएगी, जिसमें अलग-अलग यहाँ पे आपको मिल जाएगा कि क्या-क्या जो है आपको यहाँ पे करना होगा, जो आपका रैली होगा उस केस में। बाकी सर्टिफिकेट्स के बारे में दिया गया, उसको भी एक बार आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि कई सारे सर्टिफिकेट्स आपको वहाँ पे लेके जाने होंगे, डोमिसाइल से लेके एजुकेशनल क्राइटेरिया का, फ़ोटोज, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये ले जाना होगा। जो रिक्रूटमेंट रैली होगी उसमें देखिए क्या करना होगा आपको, तो उसमें आपका फिजिकल जो फिटनेस टेस्ट होगा, जिसमें आपका 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, बीम पुलअप होगा, 9 फीट का डिच होगा, जिग जैग बायल होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको क्वालिफाई करनी पड़ेंगी, तो इसको भी आपको देख लेना है। ये आपका फिजिकल स्टैंडर्ड है, ये आपका। इसके बाद फिजिकल मेजरमेंट भी होगा, आपकी हाइट वगैरह जो रैली साइट है वहाँ पे फिजिकली आपको मेजरमेंट भी टेस्ट पास करना होगा। लेकिन सबसे पहले आपका एग्जाम होगा, उसके बाद ये सारी चीज़ें होंगी। फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा जो कि मिलिट्री हॉस्पिटल में होगा आपका, उसको आपको जाके करवाना होगा। एंड वो सब कंप्लीट होने के बाद आप एज अ agniveer ज्वाइन करेंगे इंडियन आर्मी को। तो जो ITI कैंडिडेट्स हैं इंडियन आर्मी टेक्निकल में जाना चाहते हैं, एज क्राइटेरिया पूरा कर रहे हैं 21 साल वाला, तो वो कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एक बार कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, हम आपको फॉर्म भरने का वीडियो प्रोवाइड कर देंगे। यहाँ पे सारे उस सेक्शन दिए हुए हैं, इसको आप लोग देख सकते हैं किसमें किसमें कौन-कौन से कैंडिडेट आएंगे एंड कहाँ पे उनकी जो रैली है, एग्जाम है, वो सारी चीज़ें कंडक्ट कराई जाएंगी। तो ये नोटिफिकेशन हम शेयर कर देंगे, लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से आप सभी जगहों का नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल पर नया सब्सक्राइब आपने कर लिया होगा, नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा एंड साथ में टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा, वहाँ पे आपके साथ हम ये सारी इन्फॉर्मेशन शेयर कर देंगे। Tech study ITI channel है, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी है। Thank you very much.